खाट में जकड़ा इंसान भी दौड़ने लगेगा। कई बीमारियों को दूर करता है इसका एक पत्ता। दोस्तों, अक्सर हम शुभ कार्यों में इसके पत्तों का इस्तेमाल करते हैं। धार्मिक और औषधीय दोनों महत्व रखने वाला ये जो पौधा देख रहे हैं, ये जो बेल देख रहे हैं दोस्तों, तो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए कि ये बेल काहे की है। जो सबसे पहले मुझे कमेंट करेगा, अगले वीडियो में मैं उसको थैंक्स बोलूँगी, उसका नाम अनाउंस करूँगी थैंक्स बोलने के लिए। तो इन पत्तों को ध्यान से देखिए और बताइए कि कौन से पत्ते हैं। इन्हें बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, नमी की ज़रूरत होती है। इन पौधे की बेल को हम लोग ज़्यादातर छाँव में रखते हैं। बहुत ही ज़्यादा औषधि महत्व है, आयुर्वेद में इसका बहुत महत्व है। आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में इसे, इसके पत्तों को, इसके पौधे को मानव स्वास्थ्य के लिए बहुत ही उपयोगी बताया गया है। इसके एक पत्ते का सेवन करके हम लाखों बीमारियों से बच सकते हैं। तो चलिए तब तक कि अब मैं ही बता देती हूँ कि ये पत्ता काहे का है, ये बेल काहे की है, ये पौधा काहे का है जिसे मैंने अपने घर पर लगाया है। दोस्तों, हमारा देश वनस्पतियों का देश है, ढेर सारी वनस्पतियां, जड़ी बूटियां होती हैं। हमें कुछ पौधों की जानकारी अवश्य होना चाहिए जो हमारे मानव स्वास्थ्य के लिए बहुत उपयोगी हैं। और ये पत्ता है पान का पत्ता। आप सोचेंगे अरे पान का पत्ता, पान तो हम लोग खाते हैं, सब लोग बुरा बोलते हैं पान नहीं खाना चाहिए। ऐसा नहीं है। अगर पान को सही तरीके से खाएंगे तो पान का सेवन आपको करोड़ों बीमारियों से बचा देगा। दोस्तों, इतना फायदेमंद है। पान का सेवन तब बुरा होता है जब पान को हम तंबाकू के साथ खाते हैं, सुपारी के साथ खाते हैं, तब पान का सेवन बुरा होता है। परंतु एक पान के पत्ते में चुटकी भर खाने वाला चूना मिलाकर खाएंगे ना, तो कैल्शियम की कमी दूर होगी, जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द से आपको राहत मिलेगी। पान के पत्ते को धो लीजिए, फिर इस्तेमाल करें। मैंने भी पौधे में से काटने के बाद कुछ पत्तों को धो लिया है। एक पत्ते की डंडी को अलग किया है और पान के पत्ते की डंडी में थोड़ा सा चूना लगाइए और उस जगह पे इस डंडी को, इस चूने को वहाँ पर लगाइए जहाँ पर आपको मस्सा है। पुराने से पुराना आपका मस्सा कब टूट कर गिर जाएगा पता भी नहीं चलेगा। कैसे लगाना है ध्यान से देखिए। ये देखिए, इस तरह से चूने को लेना है और आपको अपने उस जगह पर लगाना है जहाँ पर मस्सा है, जैसे मैंने अभी आपको हाथों में लगाकर दिखाया है। तो धीरे धीरे पान की डंडी को गोल गोल घुमाते हुए इस चूने को लगाइए। मैंने हाथों पे लगाकर दिखाया है, आपको केवल मस्से की जगह पर लगाना है। अगली रेमेडी जो अपने परिवार के लिए लेकर आई हूँ दोस्तों, वो है पान के पत्ते को पीस लीजिए। पान के पत्ते का रस यदि किसी तरह के चर्म रोग पर लगाएंगे ना, तो आपकी स्किन डिसीज बिल्कुल ही गायब हो जाएगी। मतलब एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं इस औषधीय पत्ते में।
जोड़ों के दर्द पर इसका रस लगा लें तो भी आपके जोड़ों का दर्द बिल्कुल ठीक होगा। आपको नक्सीर की समस्या है, पान के पत्तों को कुचलकर सूंघने से नक्सीर की समस्या भी बिल्कुल ही दूर होती है दोस्तों। इस तरह से पान के पत्तों का गाढ़ा गाढ़ा लेप अगर आप जोड़ों के दर्द पर लगाएँगे या दांत खाज खुजली में लगाएँगे, किसी तरह के फंगल इन्फेक्शन पर लगाएँगे, चर्म रोग पर लगाएँगे, कुछ दिन लगाइए, पाँच से छः दिन आप देखेंगे इसके एंटीबैक्टीरियल गुण होने के कारण आपके फंगल इन्फेक्शन को, चर्म रोग को बिल्कुल ठीक करेगा पान का पत्ता। गाँव में तो लोग जब बच्चों का पेट दुखता है ना तो पान के पत्ते में थोड़ा सा सरसों का तेल लगाते हैं और बच्चों के पेट में बाँध देते हैं, पेट दर्द से आराम मिलेगा। मैंने पान के पत्तों का एक ऐसा इस्तेमाल किया है जिसने मेरे घुटने के दर्द को बिल्कुल ठीक कर दिया है। मैंने इसके लिए क्या किया था दोस्तों, मेरे घर पर तो पान लगा है, मैंने बेल लगाई है, बहुत शुभ होता है, ये भी जान लीजिए। पान का पौधा घर पे लगाना बहुत शुभ होता है, चाहे कोई सा पान लगाइए, बंगला पान, मीठा पान, जो भी पान होता है आप लगा सकते हैं। पान के पत्ते में थोड़ी सी हल्दी, आधा चम्मच सरसों का तेल मिलाकर चारों तरफ फैला दीजिए। देखिए मैंने थोड़ी सी हल्दी डाली चुटकी भर और थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ सरसों का, मस्टर्ड ऑयल। पूरे पान के पत्ते पर फैला दीजिए। अब इस पान के पत्ते को हल्का सा गर्म कर लीजिए। गरम गरम पान के पत्ते को घुटने पर बांध लीजिए, जोड़ों के दर्द पर बांध लीजिए, जहां भी दर्द है। घुटने में दर्द है, गर्दन में दर्द है, कमर में दर्द है तो दो से तीन पत्ते बांधिए। घुटने में दर्द है, दो पत्ते काफ़ी हैं। थोड़ा गर्म कर लीजिए, तवे में रख लीजिए और हल्का गर्म पत्ता जितना आप सहन कर, मैंने हल्का सा गुनगुना किया है इसे, जितना सहन हो जाए गर्म, बस बांध दीजिए। पान का पत्ता हल्दी सरसों तेल लगाकर बांधकर कोई पुराना कपड़ा लपेट लीजिए, आधे घंटे बंधा रहने दीजिए। इसमें इतने औषधि गुण होते हैं कि ये आपके दर्द को खींच लेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका दर्द कब ठीक हो गया। इतने सारे इसमें औषधीय गुण है दोस्तों, तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें और एक एक करके देखते। इसी तरह से कहीं पैरों में सूजन आ गई है ना, तब भी आप पान के पत्ते को बांधेंगे तो सूजन उतर जाएगी। एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है। इसके अलावा पान के पत्तों का काढ़ा बना लें। इसके लिए पान के पत्ते को तोड़ लें, खड़ा डाल दें, जैसा पसंद है। तीन से चार पत्तों को डालिए, एक बड़ा ग्लास पानी डालिए। इस बर्तन को गैस पर रखिए, पानी को उबलने दीजिए। जब पानी अच्छा उबल जाए, पान के सारे पोषक तत्व आ जाएं, इस पानी से गरारे करने से बैठा हुआ गला ठीक हो जाएगा। इस पानी से गरारे करने से मुंह के छाले ठीक हो जाएंगे। अगर मसूड़ों में सूजन आ गई है, मसूड़ों से खून निकलता है, आप पान के पत्ते का रस लगा लें <clears throat> या पान को थोड़ा सा चबाकर दो दांतों के बीच दबा लें, मसूड़े की सूजन उतर जाएगी। इस पानी से गरारे करने से मुंह की बदबू दूर होती है। साथ ही साथ सबसे अच्छी बात, गाना गाने का शौक है, आवाज़ को मीठी करना चाहते हैं, आवाज़ को सुरीली करना चाहते हैं, तो पान के काढ़े से, पान के पत्ते के इस गरम गरम पानी से गरारे कर लें। आवाज़ मीठी होगी, सुरीली होगी, बैठा हुआ गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसे लें और हल्का सा कुल्ला कर लें, नियमित गरारे करें, देखिए आपकी आवाज़ कितनी साफ होगी। गले के दर्द से राहत मिलेगी। जिन्हें टॉन्सिल है वे भी इस काम को कर सकते हैं। तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है, साथ ही साथ हमारे मुंह की बुरी गंध भी दूर होती है इसे गरारे करने पर। पान का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। थोड़ा सा चूना लीजिए, खाने वाला चूना, इसे मैं पान की दुकान से खरीद कर लेकर आई हूँ, बिल्कुल चुटकी भर चूना। हड्डियों के दर्द, गठिया, अर्थराइटिस से आपको राहत मिलेगी। चूने के साथ खाइए, भरपूर मात्रा में चूना तो खैर कैल्शियम ही है, तो बहुत शुभ होता है, इसीलिए इसका धार्मिक और औषधि महत्व है दोस्तों। और पान का पौधा घर पर लगाने से बहुत शुभ होता है, घर पर पॉजिटिविटी आती है। तो एक पान आप इस तरह से रोज़ खाइए। वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब करें।